नमस्कार दोस्तों, भाई क्या हाल है मेंबर्स। उम्मीद है आपको पिछले वीक जो स्टॉक्स दिए थे अगेन आपको उनसे बहुत अच्छी गाइडेंस मिली होगी। बिरला केबल ने कमाल कर दिया, ठीक है, 310 का भाव छुआ। जे एम फाइनेंशियल ये वहीं का वहीं है, तो इस स्टॉक पे भी आप नज़र बना के रख सकते हैं। अगर ये 95 के प्राइस को नहीं तोड़ता जे एम फाइनेंशियल, तो स्टॉक में बने रहिए, आपको ऊपर के टारगेट देखने को मिल जाएंगे। अब बात कर लेते हैं हम इस वीक के breakout Stocks की, ठीक है, जो कि आप बेस्ट स्टॉक्स कह लीजिए जो इस वीक में ट्रेडेबल रहने वाले हैं। आइए तीन चार स्टॉक मैंने निकाल के रखे हैं आपके लिए, उनकी चर्चा करते हैं। सबसे पहला है स्टॉक दोस्तों एच एफ सी एल, ये स्क्रिप्ट का नाम है एच एफ सी एल, ठीक है। ये आप देखेंगे पैटर्न जो है इसमें एक डिसेंडिंग ट्रायंगल का पैटर्न है। यहाँ पे इसने रेजिस्टेंस लिया, यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया, यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया, और ये 2021 का इसका हाई है। इसने अब जाके breakout दिया है, breakout दिया है, प्लस क्या किया है इसने, वॉल्यूम देखी, मतलब अमेजिंग। इसके बराबर की वॉल्यूम इसमें 2021 में थी, तो किसी बड़े ऑपरेटर ने इसमें बहुत बढ़िया माल उठाया है पिछले हफ्ते। ये देखिए, ठीक है, ये देखिए, तो 82 का इसका भाव है फिलहाल, 82 का इसका भाव है फिलहाल। हो सकता है ये एक बार को ऐसे करके नीचे की तरफ आए, तो मैं ये बोलूंगा इसमें स्विंग ट्रेडिंग की जा सकती है। एनी क्लोजिंग बिलो 75 आप एसएल रखिए, थोड़ा सा नीचे है, बट ये एक दो मंथ के लिए पकड़ लीजिए इसको, ठीक है, एक दो मंथ के लिए पकड़ लीजिए। हो सकता है आपको 95 100 के स्तर दिखा दे एच एफ सी एल, ठीक है, बिल्कुल। इसका जो टारगेट निकल के आ रहा है 95 और 100, ये दो टारगेट आपको निकल के आ रहे हैं। पहला तो यही निकल के आ रहा है, ये है 88 के आसपास, दूसरा ये टॉप निकल के आ रहे हैं, ये है 95 के आसपास, तीसरा ये 100, और ये जाएगा जिस प्रकार से इसमें यहाँ पे ज़बरदस्त बाइंग मिली है, फेल हो जाएगा अगर 75 के नीचे क्लोज दे देता है, ठीक है। तो ये एक बढ़िया breakout का मुझे कैंडिडेट दिख रहा है नेक्स्ट वीक के लिए। अगला स्टॉक है दोस्तों कैस्ट्रॉल इंडिया, नाम आपने सुना होगा कैस्ट्रॉल इंडिया, ठीक है। इस स्टॉक ने भी आप देखेंगे एक इधर रेजिस्टेंस लिया, इसी जोन का, इसी जोन का इधर रेजिस्टेंस लिया, बट इस बार breakout दे दिया। तो जो मैं स्टॉक आपके साथ शेयर करता हूं, कौन से शेयर करता हूं, breakout प्लस volume. आप देख लीजिए किस वॉल्यूम के साथ इसमें बाइंग हुई है। एवरेज वॉल्यूम है ये एक बार भी पार नहीं कर पाया। कब काटा? जब वॉल्यूम के साथ में। और क्या भाव है अभी आज की डेट में? फिलहाल 162 के आसपास है, ठीक है। तो इस हाल तो इसका जो एसएल आता है वो इसके नी, इसके नीचे क्लोजिंग का आता है दोस्तों 152, ठीक है। बट इतना नीचे मत लीजिए आप, आप इसका एसएल रख लीजिए 158 के नीचे क्लोजिंग बेसिस, ठीक है। और इसको बाय कीजिए, इसका जो टेक्निकल टारगेट है वो इतना है मिनिमम, ठीक है। मतलब यहाँ से 20 रुपया मिनिमम ऊपर जाना चाहिए, तो 180 प्लस के टारगेट है। एक मंथ के लिए आप इस स्टॉक को भी पकड़ के चल सकते हैं, ये जो मैंने आपको एसएल दिया है उसके, कैस्ट्रॉल इंडिया, ठीक है। ये दो स्टॉक हो गए। अगला स्टॉक है दोस्तों जेबी केमिकल, ये भी जेबी केमिकल एंड फार्मास्यूटिकल, ये भी देख लीजिए आप। वॉल्यूम है ही नहीं, है नहीं, है नहीं, कहीं वॉल्यूम नहीं है। ये रेजिस्टेंस का जोन नहीं पार कर पा रहा, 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 बहुत कोशिश कर रहा है, बहुत कोशिश कर रहा है, बहुत कोशिश कर रहा है। वॉल्यूम जनरेट हुई प्लस ब्रेकआउट। तो ये हो गया आज का तीसरा स्टॉक। क्या नाम है? जेबी केमिकल एंड फार्मास्यूटिकल। क्या भाव पे है? 1618। अब इस पैटर्न का टारगेट कितना आता है आप खुद जानते हैं। क्या है ये? परफेक्ट हेड एंड शोल्डर, ठीक है। ये जो लो निकल के आते हैं 1300 के आसपास निकल के आते हैं, नेक लाइन निकल के आती है 1500 के आसपास निकल के आती है, तो 1700 प्लस के टारगेट है इसके। और मुझे लगता है ये जाएगा 1800 प्लस। केमिकल स्टॉक्स में रिबाउंड आ रहा है, ठीक है। ये था तीसरा स्टॉक। अगला स्टॉक, लास्ट स्टॉक, ये दिख रहा है दोस्तों, क्या है ये? कप हैंडल ब्रेकआउट, नीचे वॉल्यूम थोड़ी आपको एक कम इसलिए दिख रही है क्योंकि मैंने वीकली चार्ट लगाया, मैं डेली चार्ट लगाता हूँ। आप देखिएगा, ये देखिए, है ना, स्टॉक का नाम बताता हूँ आपको, ये देखिए, बड़ा लंबा टाइम का है ये, ये इसकी नेकलाइन। स्टॉक का नाम है दोस्तों विप्रो। विप्रो करंटली कितना चल रहा है? 462। नीचे वॉल्यूम भी इसमें नॉर्मल वॉल्यूम से ज़्यादा है, ठीक है, जो एवरेज वॉल्यूम जो रहती है उससे ज़्यादा है। बहुत ही लंबे टाइम का कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट है, बहुत लंबे टाइम का। अगर मैं इसको दूर तक खींचूं तो मैं आपका एसएल आपके सामने रख सकता हूं। This should be your SL on closing basis. हाँ तो नीचे रहा है भैया 445, दो तीन चार पाँच परसेंट साला तीन परसेंट नीचे की तरफ आ रहा है।
गाइस इसका एसएल तो यही है 445 नीचे की तरफ है, ठीक है, पर ये ब्रेकआउट है और 462 का करंट भाव है। मुझे ये 480 प्लस जाता हुआ यहाँ से दिख रहा है विप्रो, ठीक है। तो किसी प्रकार से भी अगर ये स्टॉक आपको मूव करते हुए दिखें तो एसएल रिस्क रिवॉर्ड फेवरेबल है और वॉल्यूम प्लस पैटर्न का ब्रेकआउट, इन दोनों का सामंजस्य ये जब बैठता है तो रिजल्ट देखने को मिलते हैं, ठीक है दोस्तों। और बहुत पीरियड का है ये 2022, ये देखिए, ठीक है, इसके ऊपर जाके ये ऊपर ट्रेड कर रहा है, तो कम से कम ये 500 तक जाने का दम रखता है अब, अगर, अगर एक महीने का करीब का होल्डिंग पीरियड रहेगा, ठीक है। चलिए, थैंक यू वेरी मच.